नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जुहार। मेरा नाम है Navin Kumar. क्या पश्चिम बंगाल के राज्यपाल और भाजपा के खासम खास आनंद बोस की सीडी बन चुकी है? खुद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamatabanerjee ने कहा है कि महामहिम के लक्षणों की बाकायदा एक पेन ड्राइव और वीडियो है। लोग पूछ रहे हैं कि कैसा वीडियो है, किसके साथ का वीडियो है और सबसे ज्यादा जरूरी कहां का वीडियो है। कहीं वो किसी फ़ाइव स्टार होटल का तो नहीं है, और कहीं वो फ़ाइव स्टार होटल जो है दिल्ली में तो नहीं है। बहुत कुछ है जिसने पश्चिम बंगाल के चुनाव में संदेश ख़ाली को लेकर पतंग उड़ा रही बीजेपी की बोलती बंद कर डाली है। ममता ने कहा था कि समय आने दीजिए, सब सामने आ जाएगा। तो क्या वो समय आ चुका है? जी हां, aamaadmiparty की swatimaliwal को न्याय दिलाने में जुटी भारतीय जनता पार्टी बंगाल के गवर्नर साहब की रंग बिरंगी कहानियों के बारे में दम साध कर बैठ गई। महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा को भी सांप सूंघ गया, ये कहां से आया? एकदम से सटक सीताराम हो गई। अच्छा हां, नरेंद्र modi के युवा साथी प्रज्वल रेवन्ना का कुछ पता है क्या? छपा हुआ है कि उसने खाना बनाने वाली महिलाओं से लेकर अफसरों तक को नहीं छोड़ा। modi जी ने अभी तक उसका डिप्लोमेटिक पासपोर्ट रद्द नहीं किया है, लेकिन इसके पहले कि प्रज्वल रेवन्ना का चैप्टर बंद होता, भाजपा के गवर्नर साहब के नए नए चैप्टर खुलते जा रहे हैं। बंगाल राजभवन की एक कर्मचारी ने आरोप लगाया था कि नौकरी देने के बहाने बुलाया और इधर उधर हाथ लगाने लगे साहब जी। इसे लेकर संदेश ख़ाली पर गरजती हुई भाजपा सकपकाई हुई थी, लेकिन अब तो गवर्नर साहब का एक और नया मामला सामने आ गया और उससे भी ज्यादा संगीन और सनसनीखेज। जी हां, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल cvanandabose के खिलाफ यौन उत्पीड़न का एक और केस सामने आया है। यह नया आरोप लगाया है एक शास्त्रीय नृत्यांगना ने। उन पर एक ओडिसी क्लासिकल डांसर ने दिल्ली के एक फ़ाइव स्टार होटल में यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया। जरा ध्यान से सुनिएगा। और यह भी कोई आज का मामला नहीं है, यह शिकायत अक्टूबर 2023 में दर्ज कराई गई थी, लेकिन आज तक इसको दबा कर रखा गया। अब swatimaliwal को इंसाफ दिलाने वाले सारे बयान बहादुर बिलों में दुबक गए हैं। न्यूज एजेंसी पीटीआई ने खबर दी है कि बंगाल पुलिस ने पिछले ही हफ्ते राज्य सरकार को जांच रिपोर्ट सौंपी है। 14 मई को मामला सामने आया था, अक्टूबर में शिकायत हुई थी, जरा सोचिए। अब अपनी जांच में बंगाल पुलिस ने चार बड़े दावे किए हैं। ओडिसी डांसर ने अपनी शिकायत में बताया है कि वो विदेश यात्रा से जुड़ी दिक्कतों को लेकर राज्यपाल से मदद मांगने गई थी। इसे लेकर बंगाल पुलिस ने पहला दावा यह किया है कि बंगाल के राज्यपाल cvanandabose ने महिला को मदद का भरोसा दिया और विदेश मंत्रालय से भी संपर्क करने को कहा।
बंगाल पुलिस का दूसरा दावा तो बहुत ही सनसनीखेज है। उसने रिपोर्ट में लिखा है कि जनवरी 2023 में तो ओडिसी डांसर को बाकायदा राज्यपाल से दिल्ली आने जाने के लिए हवाई जहाज के टिकट मुहैया कराए गए। तीसरा दावा जरा ध्यान से सुनिएगा। बंगाल वाले मोदी जी के गवर्नर साहब के एक रिश्तेदार ने 5 और 6 जनवरी को दिल्ली के एक फ़ाइव स्टार होटल में शिकायतकर्ता ओडिसी डांसर के लिए कमरा बुक कराया था। और चौथा दावा, भाजपा के राज्यपाल जी उन दिनों दिल्ली में ही विराजमान थे। बोस तब दिल्ली के बंग भवन में रह रहे थे। आरोप है कि उसी दौरान राज्यपाल साहब फ़ाइव स्टार होटल पहुंचे और महिला के साथ छेड़खानी की। अब देखिए कि संदेश खाली पर भाजपा ने कोहराम मचाया हुआ है, जबकि उसकी शिकायतकर्ता ने कोर्ट में मजिस्ट्रेट के सामने बयान दिया है कि उसने भाजपा नेताओं के डर से झूठी रिपोर्ट दर्ज कराई थी, उसके साथ कुछ हुआ ही नहीं। इस पर भाजपा ने पूरे देश में माहौल बना दिया और राज्यपाल के खिलाफ इतने संगीन आरोप हैं, वो घिरे हुए हैं कि उन्होंने कोलकाता के राजभवन से लेकर दिल्ली के फ़ाइव स्टार होटल तक महिलाओं पर झपट्टा मारा। इस पर भाजपा एकदम से चुप बैठी हुई। अब जरा आगे की बात सुनिए। जांच रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सीसीटीवी फुटेज में राज्यपाल महोदय की होटल में एंट्री और एग्जिट का समय महिला ने अपने शिकायत में जो समय बताया है वो बिल्कुल सेम टू सेम है। हालांकि ओडिसी डांसर ने यह नहीं बताया कि उसने 10 महीने बीतने के बाद अक्टूबर में शिकायत क्यों दर्ज कराई, पहले क्यों नहीं कराई। लेकिन यह किसी भी महिला का कानूनी अधिकार है कि वो कभी भी अपने साथ हुई ज्यादती की शिकायत दर्ज करा सकती है। उससे यह नहीं पूछा जा सकता कि उसने पहले शिकायत क्यों नहीं की। लेकिन इस पूरे मामले में भाजपा के राज्यपाल जी की चुप्पी बहुत संदिग्ध सवाल पैदा कर रही है, क्योंकि इतना समय गुजर जाने के बाद भी महामहिम सीवी बोस या राजभवन की तरफ से इस पर कोई जवाब नहीं है। पहले वाले पर आया, इस पर नहीं आया। मतलब बंगाल के राज्यपाल यौन शोषण के गंभीर आरोपों में घिरे हुए हैं, उनके खिलाफ शिकायतें बढ़ती जा रही हैं। आपको पता ही होगा कि पिछले दिनों आनंद बोस पर राजभवन की एक पूर्व महिला कर्मचारी ने भी यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। उसने 2 मई को हरे स्ट्रीट थाने में राज्यपाल के खिलाफ लिखित शिकायत दी थी। महिला ने आरोप लगाया था कि वो 24 मार्च को स्थायी नौकरी का आवेदन लेकर राज्यपाल के पास गई थी। उसी समय राज्यपाल ने बदसलूकी की, लेकिन राज्यपाल की बदसलूकी यहीं नहीं रुकी। आरोपों के मुताबिक 2 मई को फिर यही हुआ। इसके बाद वो राजभवन के बाहर तैनात महिला कर्मचारी पुलिस अधिकारी के पास शिकायत लेकर गई। इस पर अधिकारी ने ही कहा कि उसे थाने जाना होगा, यहां कुछ नहीं हो सकता।
इसके बाद उसने थाने में जाकर मामला दर्ज कराया। हालांकि राज्यपाल ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर महिला के आरोपों का खंडन किया था। उन्होंने कहा था कि यह मुझे बदनाम करने की साजिश है, मेरे ऊपर बेबुनियाद आरोप लगाए गए, सत्य की जीत होगी। उन्होंने आगे कहा कि मैं बनावटी नैरेटिव से डरने वाला नहीं हूं, मुझे कोई बदनाम करके चुनावी फायदा चाहता है तो भगवान भला करे, मैं भ्रष्टाचार और हिंसा के खिलाफ लड़ाई नहीं रोक सकता। लेकिन अब क्या बोलेंगे बोस साहब, गवर्नर साहब, लाट साहब? दूसरा मामला सामने आ गया है। कोलकाता से महिला का पीछा करते हुए दिल्ली तक पहुंच जाने के आरोप हैं। इसके साथ ही तृणमूल कांग्रेस ने भाजपा पर आरोपों की बौछार कर डाली है। बंगाल की मुख्यमंत्री mamatabanerjee ने 11 मई को हावड़ा की एक रैली में कह दिया था कि राज्यपाल आनंद बोस के बारे में अभी तक सब कुछ सामने नहीं आया, दिल थाम कर रखिए, एक और वीडियो और पेन ड्राइव है। तो क्या बीजेपी के राज्यपाल महोदय की सीडी बन चुकी है? आखिर ममता किस पेन ड्राइव और वीडियो की बात कर रही हैं? वो यहीं नहीं रुकती, कहती हैं कि अगर अब राजभवन बुलाया जाएगा तो मैं नहीं जाऊंगी, अगर राज्यपाल मुझसे बात करना चाहते हैं तो वो मुझे सड़क पर बुला सकते हैं, मैं उनसे वहीं मिलूंगी, उनके पास बैठना भी अब पाप है। पहले आरोप के बाद तो बोस ने बोल दिया था कि दीदी की दादागिरी बर्दाश्त नहीं करूंगा, mamatabanerjee गंदी राजनीति कर रही हैं। लेकिन अब उन महिलाओं का क्या जिन्होंने बहुत हिम्मत करके इतने ताकतवर आदमी पर, भाजपा के इतने ताकतवर आदमी पर संगीन आरोप लगाए, क्या उन्हें हवा में उड़ा देगी बीजेपी? अभी तक तो उड़ाई जा रही है। लेकिन यह बात सच है कि पश्चिम बंगाल की राजनीति में गवर्नर साहब की रंगीन कहानियों के किस्से बीजेपी के पैरों तले से जमीन खींच रहे हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।